सो हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Crompton Optimus desert cooler के बारे में। सो ये हमारे पास 100 लीटर वाला टैंक है और ये ऑप्टिमस के नेम से अवेलेबल है, Crompton Optimus. अगर इसकी कुछ हाईलाइटेड फीचर्स की बात कर ले तो ये 200 वाट का इसका जो पावर कंज्यूम करता है, 100 लीटर वाला टैंक है और एक साल की वारंटी के साथ आता है। इसके अंदर आपको हाई डेंसिटी हनीकॉम का यूज़ हुआ है और इसका वाइडर एंगल थ्रो है। ये कुछ इसके हाईलाइटेड फीचर्स है, यहाँ पर आप बॉक्स पर देख सकते हो। एवरलास्ट पंप है इसमें। ये कंपनी का क्लेम है कि इनका जो पंप है काफ़ी समय के लिए वो चलता है। इसको आप ईजिली इन्वर्टर पे भी चला सकते हो। 100 लीटर वाला टैंक हमने ऑर्डर किया है, आप चाहो तो 65 पे भी जा सकते हो। ह्यूमिडिटी कंट्रोल इसमें मिल जाता है, साथ ही साथ मॉस्किटो नेट भी दिया गया है। Auto-drain की सुविधा है इसमें और ऑटो फिलिंग की भी सुविधा है। और इसका जो आपको ब्लेड मिलता है फ़ैन का, वो 4 ब्लेड वाला फ़ैन है। तो अगर इसकी प्राइस की बात कर ले तो आप बॉक्स पर देख सकते हो एम आर पी 21,500 लिखा हुआ है, बट ये बेसिकली आपको 12,000 से 13,500 के बीच में मिलता रहता है। और कुछ ऑफ़र आता है तो आप कार्ड पेमेंट पे भी और डिस्काउंट प्राइस पर आप इसको परचेस कर सकते हो। सो ये प्रोडक्ट हमने ऑनलाइन परचेस किया है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से आप चेकआउट कर सकते हो। सो जो ये पैकेजिंग था इनका काफ़ी अच्छा था, यहाँ पर कोई भी डैमेज प्रोडक्ट हमें नहीं मिला है। यहाँ पर आप क्लियरली देख सकते हो प्रॉपर पैकेजिंग के साथ ये बॉक्स आता है। तो आप चाहो तो ऑनलाइन या ऑफलाइन दोनों इसे कंसिडर कर सकते हो। हमने एक मंथ यूज़ किया, उसके बाद ही ये आपके सामने रिव्यू है। यहाँ पर आप देख सकते हो ओवरऑल लुक इसका कुछ इस तरह का है। सो इस कूलर की अगर हम फ्रंट साइड की बात करें तो आप देख सकते हो जो ये लोअर्स आपको मिल रहे हैं इसमें हॉरिजॉन्टल वाले, ये दो पार्ट्स में है, एक तो ऊपर की साइड और एक नीचे की साइड। दोनों का आपको मैकेनिज्म सेम है। आप इसको जस्ट पुशअप करोगे तो ये ईजिली ओपन हो जाता है और इसकी जो प्लास्टिक की क्वालिटी भी है काफ़ी ठीक ठाक है। और उसी के साथ जो वर्टिकल्स लोवर्स आपको दिख रहे होंगे वो मूव करता है, उसमें मोटर लगा हुआ है। बट जो ये हॉरिजॉन्टल वाला है उसको आपको मैनुअली एडजस्ट करना होगा अपने प्रेफरेंस के अकॉर्डिंग। और उसी के साथ अगर इस हॉरिजॉन्टल लोवर्स की बात करें तो इसका जो ग्रिप है काफ़ी परफेक्ट है। अगर आप इसे हाई स्पीड पे चलाओ या लो पे चलाओ, ऐसा नहीं है कि ये ऊपर नीचे हो, ये अपने जो भी आप एंगल फिक्स रखते हो उसी पे ये मेंटेन रहता है। और इस कूलर की वाटर टैंक की बात करें तो आप देख सकते हो ये वाटर टैंक कुछ ऐसा दिखता है। इसमें आप वाटर देख सकते हो, वाटर लेवल कितना है। और इसमें आपको 5 व्हील्स दिए गए हैं जो कि आप जब बॉक्स को ओपन करोगे तो ऊपर के जो आइस चैम्बर का कंपार्टमेंट है कुछ ऐसा दिखता है। उसी के अंदर आपको 5 व्हील्स और एक ड्रेन यूनिट जो होगा, इसमें एक छोटा सा पाइप वो इसमें अंदर आपको दिख जाता है। साथ ही साथ वारंटी मैनुअल आपको आइस चैम्बर में देखने को मिलते हैं। तो जो ये व्हील्स दिए गए हैं इसमें 2 लॉकिंग सिस्टम होंगे 2 व्हील्स में, तो उसको आप फ्रंट या बैक साइड में डाल सकते हो। और उसी के साथ आप अंदर का देख सकते हो पाइपिंग कुछ इस तरह का है।
फुल्ली मैं इसे ओपन अभी नहीं किया हूँ, जब ओपन करूँगा तो नेक्स्ट वीडियो में आपके साथ शेयर करूँगा। यहाँ पे आप इसकी डेंसिटी देख सकते हो हनीकॉम्ब का कैसा यूज्ड है। और इसमें जो ब्लेड आपको दिए गए हैं, चार ब्लेड इसमें मिलते हैं। और यहाँ पे ब्लेड पर आप देख सकते हो एक क्लिप लगा होगा। सो ये क्लिप एक्चुअली बैलेंसिंग क्लिप है और बट ये जो लगाया गया है तो ये प्रॉपरली लगाया नहीं गया। आप देख सकते हो स्क्रैचेस आपको दिख रहे होंगे। सो ये फुल बॉडी और जो भी ब्लेड है ये एबीएस प्लास्टिक का है। प्लास्टिक की क्वालिटी की बात करें तो ठीक ठाक है, बट यहाँ पर आपको थोड़ी थोड़ी जो भी इसकी जो फिनिशिंग अगर हम बात करें तो वो प्रॉपरली नहीं की गई है। आपको कहीं ना कहीं पर वो देखने को मिलेगा ऐसा कि इसका जो फिनिशिंग है वो प्रॉपर नहीं है। मैं आपको वीडियो में दिखा रहा हूँ, आप एंड तक ज़रूर देखिएगा। और वही अगर राइट साइड की बात करें तो आप देख सकते हो ये मॉस्किटो नेट है, इसको आप ईज़िली यहाँ से निकाल सकते हो और इसको क्लीनिंग करना भी काफ़ी ईजी है। मैं आपको निकाल के दिखा देता हूँ। ये देख सकते हो वाइट कलर का है और यहाँ पर जो नेट है काफ़ी पतला सा यूज़ किया गया है और उसी के साथ हनीकॉम्ब पैड भी देख सकते हो। यहाँ पे अगर थिकनेस की बात करें तो वो ओपन करके ही पता चलेगा कितना थिक है, बट अभी तक हमने ओपन नहीं किया है। और अगर इसकी बात करें तो आप देख सकते हो इसको लगाना भी काफ़ी ईजी है, बट जब ये न्यू प्रोडक्ट है तो इसका जो फिनिशिंग की बात करें तो सर्टन आपको यहाँ पे प्लास्टिक का जो ये है ना वो प्रॉपर कटिंग नहीं है एजेस के पास, जिसके थ्रू ये जो अभी मॉस्किटो नेट है वो प्रॉपरली इसके अंदर अलाइन नहीं हो पा रहा है। तो आपको ब्लेड से थोड़ा सा जो भी प्लास्टिक का वो जो निकला रहता है ना, थोड़ा थोड़ा सा पार्ट्स होगा, उसको आप क्लीन कर दोगे तो ये ईज़िली चला जाएगा। सो देख सकते हो फ्रेंड्स, यहाँ पर जो भी पार्ट्स थे मैंने उसको निकाल दिया है और उसके बाद ये जो है प्रॉपरली अलाइंड हो जाता है। बट यहाँ पर यही है इस प्रोडक्ट का, इतने अगर आप पैसे ले रहे हो तो जो भी इसका फिनिशिंग था वो प्रॉपर होना चाहिए था, बट वो इसमें नहीं है, कुछ और है। मैं आपको आगे दिखा देता हूँ क्या है वो। बैक पैनल आप देख सकते हो सेम है जैसे मैंने आपको राइट दिखाया है, इसको भी आप ईजिली यहाँ पे निकाल सकते हो और क्लीन भी कर सकते हो, काफ़ी वो ईजी प्रोसेस है। सो आप देख सकते हो बैक पैनल में भी जो यहाँ पे फिनिशिंग की गई है वो प्रॉपरली नहीं है। आप इन एजेस पे देख सकते हो कैसा ये कटिंग है, ये प्रॉपर कटिंग नहीं की गई है, जिसके कारण यहाँ पर जो भी मॉस्किटो है या जो भी इंसेक्ट होगा इसके अंदर वाटर के अंदर ईजिली वो जा सकते हैं। आपको मैं यहाँ पे क्लियरली दिखा रहा हूँ। सो देख सकते हो यहाँ पर भी थोड़ा सा फिनिशिंग का इशू है, इसमें थोड़ा सा आपको यहाँ पे गैपिंग दिख रहा होगा। और जो भी इसका परफॉर्मेंस है काफ़ी अच्छा है, वो वीडियो को आप पूरा ज़रूर देखना। और यहाँ पर आपको एक ड्रेन स्विच मिल जाता है जिसके थ्रू आप वाटर को ड्रेन कर सकते हो। साथ ही साथ ह्यूमिडिटी कंट्रोल की जो बात की गई है वही है, यहाँ पे लो या हाई कर सकते हो आप इसके पंप को। तो एक्चुअली ये एक मैकेनिकल स्विच है, जस्ट लाइक आप नल को यूज़ करते होगे पानी को कम या ज़्यादा करने के लिए, वो यही करता है। यहाँ से अगर आप इस प्लास्टिक के ये जो कैप है इसको आप निकाल कर यहाँ पे ड्रेन पाइप को कनेक्ट करते हो तो वाटर ड्रेन होता है। उसी के साथ एक वाटर इनलेट है, तीन टाइप तीन साइड से आप इसमें वाटर इनलेट कर सकते हो। एक तो राइट वाले वाटर इनलेट से, एक ये लेफ़्ट वाला जो नोज़ल यहाँ पर आपको मिल जाता है। एक्चुअली ये ऑटो फिलिंग के लिए है। यहाँ पर आप होस पाइप को आप डायरेक्ट कनेक्ट करते हो या पाइप को आप डायरेक्ट कनेक्ट कर देते हो, तो इसमें जब भी ये फिल हो जाता है वाटर तो यहाँ पर ये पानी लेना बंद कर देता है। सो आइस चैम्बर के अंदर आपको एक वारंटी कार्ड और ये जो आप ड्रेन कनेक्टर और एक होस कनेक्टर देख रहे हो ये आपको मिल जाता है। तो जो ये एल वाला आप देख रहे हो कनेक्टर, इसी में आपको लगाना है। सो ये जो छोटा सा आपको ट्यूब होगा प्लास्टिक का, इसको आप जब बाहर निकालते हो तो इसी के अंदर आपको जो एल शेप दिख रहा होगा पाइप, इसमें आपको कनेक्ट करना है। सो यहाँ से आपका जो भी, जब भी आप ड्रेन आउट करोगे वाटर को तो वहाँ से वो ईज़िली निकल जाता है। तो ड्रेन आउट करने के टाइम काफ़ी टाइम लगता है क्योंकि यहाँ पे जो फ्लो है काफ़ी कम है और पाइप का जो भी अगर आप उसका जो डायमीटर बोलो काफ़ी कम है, तो काफ़ी ज़्यादा समय लग जाता है ड्रेन आउट करने में। और उसी के साथ यहाँ पे आप ह्यूमिडिटी कंट्रोल भी कर सकते हो, लो हाई का आपको ऑप्शंस मिल जाता है। पंप को आप कम या ज़्यादा पे चला सकते हो। सो फ्रेंड देख सकते हो ये ऊपर का आपको पैनल दिख रहा होगा, यहाँ पर आपको तीन स्विचेस हैं। फर्स्ट तो ये जो है पावर स्विच है और उसी के साथ स्पीड और फंक्शन का स्विच आपको यहाँ पे मिल जाता है। तो जो स्विचेस यहाँ पर आपको दिए गए हैं वो ठीक हैं, उसके जो क्वालिटी की बात करें तो ठीक ठाक है, ऐसा नहीं है कि ख़राब है, अच्छी क्वालिटी का ही है ये। और इसके थ्रू आप यहाँ पे ऑन ऑफ कर सकते हो। ये आपका स्पीड है जिसमें आप लो, मीडियम और हाई कर सकते हो, साथ ही साथ ऑफ भी कर सकते हो। और इसी के साथ फंक्शन है, इसमें आपको तीन फंक्शन दिए गए हैं। फर्स्ट तो पंप है, केवल आप पंप को चला सकते हो। एक पंप, पंप एंड स्विंग है, पंप और स्विंग आपका दोनों फंक्शन ऑन रहेगा। और थर्ड केवल स्विंग है जिसमें कि केवल आपका स्विंग फंक्शन काम करेगा। तो इस बात को आपको ध्यान रखना है। और उसी के साथ अगर हम बात करें इसका आइस चैम्बर जो इसमें आपको मिलता है, काफ़ी बड़ा आइस चैम्बर मिलता है, यहाँ पर आप वो देख सकते हो। और इसके थ्रू भी आप वाटर इनलेट कर सकते हो। एक तो दो तो आपको पीछे की साइड मिलता है और थर्ड डायरेक्टली आप यहाँ से भी वाटर डाल सकते हो। तो जो फर्स्ट जो पंप के थ्रू जो वाटर आता है वो हमारे सेंटर वाले पोर्शन पे कलेक्ट होता है। उसके बाद वो ड्रेन आउट होते हुए वो जो आप एजेस देख रहे होगे, आपको जो होल्स दिख रहे हैं, वो डायरेक्टली वाटर उसके थ्रू वो हनी कॉम पैड्स पे जाते हैं। और यहाँ पे हमारा डायरेक्टली पंप के थ्रू जो पाइप है वो कनेक्टेड है। तो इसका जो मैकेनिज़्म है कुछ ऐसा ही है। और इसके साथ जो हमें केबल मिल रहा है वो भी अच्छे क्वालिटी का है, आप देख सकते हो लगभग डेढ़ मीटर के अराउंड ये आ, हमारा जो है केबल आपको इसमें मिल जाता है। सो चलिए मैं इसको आपको स्टार्ट करके दिखा देता हूँ। इसका जो परफॉर्मेंस है फर्स्ट वो लुक में कैसा है, इसका आवाज़ कैसा है, बेसिकली वो आप यहाँ पे आप सुन सकते हो।
सो, इसमें मैं अब यहाँ पे स्विंग फंक्शन भी ऑन कर दिया हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हो जो इसके जो वर्टिकल्स लोवर्स हैं वो मूव हो रहे हैं। सो, चलिए इसमें मैं वाटर फिल करके आपको दिखा देता हूँ। तो आप चाहो तो ऊपर की कंपार्टमेंट के थ्रू भी वाटर आप यहाँ पे फिल कर सकते हो, ईजिली यहाँ से हो जाता है। और उसी के साथ आप आपको जो बैक पैनल पे जो लेफ़्ट और राइट मैंने आपको नोजल दिखाया था उसके थ्रू भी आप वाटर फिल कर सकते हो। तो यहाँ पर देख सकते हो लेफ़्ट वाले में ऑटो फिलिंग की सुविधा दी गई है। इसमें जैसे ही वाटर फिल हो जाता है प्रॉपरली मैक्स तक फिल हो जाता है तो ये ऑटो बंद हो जाता है। तो यहाँ पर मैं पंप को ऑन करके आपको दिखा देता हूँ इसका जो मैकेनिज्म है वो कैसा है। सो आप देख सकते हो पंप ऑन होते के साथ ही हमारा जो स्टार्टिंग में आपको ट्यूब दिख रहा होगा कॉर्नर पर, वहाँ से पानी आता है और फर्स्ट तो ये सेंटर में कलेक्ट होता है और उसके बाद जो आपको ड्रेनिंग सिस्टम थोड़ा सा कर्व एंगल दिख रहा होगा वहाँ से ये ड्रेन होते हुए जो भी हमारे कॉर्नर्स हैं उस पर ये जाता है और उसके थ्रू ही ये हमारे जो हनी कॉम्स है उसके ऊपर ये वाटर चला जाता है। तो इसका जो मैकेनिज्म है ओवरऑल कुछ ऐसा है इसका वाटर का, आप देख सकते हो जो पानी है अब वो ड्रेन आउट होना स्टार्ट हो गया है सेंटर से, साइड साइड से जो आपको दिख रहे होंगे पैनल उसके ऊपर आपको यहाँ पे पानी आता हुआ दिख रहा होगा। सो आप देख सकते हो एजेस पे जो वाटर है वो आना स्टार्ट हो गया है और उसी के थ्रू ये हनी कॉम्स पर वो डायरेक्टली वो जा रहे हैं। तो ये ओवरऑल मैकेनिज्म है इस कूलर का। टॉप पैनल के थ्रू जो भी वाटर है यहाँ से वो डायरेक्टली हमारे टैंक के ऊपर और हनीकॉम्ब पैड में वो वापस से जाता रहता है। और उसी के साथ आप देख सकते हो जो ड्रेन वाला जो सिस्टम है वो कैसे वर्क करता है। तो जैसे ही आप नॉब को ड्रेन के साइड करते हो तो यहाँ पे ड्रेनिंग जो आप पाइप देख रहे हो ये अभी यहाँ पे लीकेज हो रहा है, प्रॉपरली कनेक्टेड नहीं है उसके कारण हो रहा है। तो यहाँ से जो वाटर है वो ड्रेन आउट होना स्टार्ट हो जाता है। तो ड्रेनिंग करने से पहले आपको ध्यान रखना है कि आपका पावर नॉब ऑन रहना चाहिए और पंप वाला नॉब ऑन रहना चाहिए और जो और जो स्पीड नॉब है उसको आप ऑफ रख सकते हो। तो उस टाइम जो ड्रेन वाला जो नॉब है वो वर्क करना स्टार्ट हो जाता है।
सो फ्रेंड्स, अगर हम ओवरऑल इस कूलर की बात करें तो जो इसका जो हवा है काफ़ी ठंड हवा है इसका। जब भी इसका जो हनीकॉम्ब पैड है वो प्रॉपरली गीला हो जाता है तो आपको जो हवा है वो कंफर्म है, ठंडक हवा आपको इसमें महसूस होगा ही। बट यही है, आपको इसे ओपन रूम में चलाना होगा, मीन्स आपका जो भी डोर विंडो है वो ओपन होना चाहिए, तभी आप इसके ठंड हवा को महसूस कर पाओगे। अगर आप इसे क्लोज रूम के अंदर चलाते हो तो आप बस हवा को फील कर सकते हो, बट जो ओवरऑल जो आपका जो रूम है वो गर्म रहेगा। आप जब भी बाहर से अंदर की तरफ आओगे अपने रूम में तो आप महसूस कर पाओगे। जब भी आप इसको क्लोज रूम में चलाते हो तो गर्म हवा आएगा, इस बात का ध्यान रखना है। इसे चलाने के लिए प्रॉपर आपको क्रॉस वेंटिलेशन देना होगा। देख सकते हो कुछ समय के बाद ही इसका जो जाला है वो गंदा होना स्टार्ट हो जाता है, तो आप इसे प्रॉपर टाइम टू टाइम पे क्लीन कर सकते हो। तो ओवरऑल जो एक्सपीरियंस है इस प्रोडक्ट का काफ़ी ठीक ठाक है। अ, केवल इसका जो फिनिशिंग इशू था वो इस प्रोडक्ट में था, बट ओवरऑल इसका जो भी परफॉर्मेंस है काफ़ी अच्छा है। तो आशा है आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। फिर मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में किसी न्यू इन्फॉर्मेशन के साथ। Thanks for watching.